वर्ल्ड मॉस्ट ट्रेंजर रेलवे ट्रैक्स पार्टू दोस्तों ट्रेंड पर सफर करना तकरीबं हम में से सभी को पसंद होगा मगर आज हम बात करेंगे दुनिया के पांच सबसे खतिरनाक रेलवे ट्रैक्स के बारे में जहां आप भूलकर भी नहीं जाना चाहोगे इन railway tracks पर सफर करना मौत के रास्ते पर सफर करने के बराबर है तो बिना time waste किये चलते हैं अपनी list की तरफ दोस्तों अर्जंटीना में बना ये railway track दुनिया के सबसे खतरनाक railway tracks में से एक है इस railway track को train to the clouds भी कहा जाता है क्योंकि ये railway track सता समंदर से 13,850 feet बलंदी पर बना है ये railway track 1948 में बना था और इस track को त्यार होने में तकरीबन 27 साल लगे थे ये train 21 tunnels और 29 bridges को क्रोस करती हुई चिली तक पहुंचती है जिस bridge से ये train गुजरती है वो सता समंदर से 13,850 feet बलंद है ये दुनिया की पांचवी सबसे उची train सर्विस है इतनी बलंदी पर बने इस track से जब train गुजरती है तो train में बैठे मुसाफित सांस लेना भूल जाते हैं दोस्तों अमरीका की स्टेट होलोराडों में वाकि ये railway track 3 feet narrow gauge का है अपनी खुबसूर्ती की वज़ा से ये हमेशा चर्चा में रहता है ये railway track दो पहाडों के दिर्मियान बना हुआ है इसकी तामीर 1984 में हुई थी लेकिन कुछ हाथ साथ की वज़ा से इस track को 1947 में बंद कर दिया गया था फिर construction के बाद ये 1984 में दुबारा खोल दिया गया ये track 7.2 किलो मीटर लंबा है और 640 फीट उंचा है इस railway track के कुछ मोड इस कदर खतरनाक हैं कि मुसाफिर सांस लेना भूल जाते हैं ट्रेन जब पहाड से होती हुई गुजरती है तो उस वक्त का नजारा काफी ज़्यादा खोफनाक होता है दोस्तों हमारी लिस्ट में ये railway track अपनी शांदार बनावट की वज़े से नंबर 3 पर है ये दुनिया का पहला suspension railway system है यानि इस track पर trains लटक कर चलती हैं ये railway system काफी पुराना है इसकी शुरुआ सन 1901 में हुई थी जर्मिनी के वो पर्टल इलाके में चलाई जाने वाले इन trainों में तकरीबन हर रोस 82,000 लोग travel करते हैं ये train 1999 में वो पर्टल नदी में गिर गई थी जिसमें 5 लोग मारे गए थे और तकरीबन 50 लोग शदी जखमी हुए थे इसके इलावा साल 2008 में और 2013 में भी मामूली हाथ साथ हो चुके हैं इस train के track के लंबाई 13.3 किलो मीटर है और ये नदी से 40 फीट बलंदी पर चलती है यहां की सडकों पर ज़्यादा राश होने की वज़ा से और पहाड़ी इलाका होने की वज़ा से अंडरग्राउंड रेलवे नहीं चलाई जा सकती थी इसलिए ये हैंगिंग ट्रेन सिस्टम की शुरुवात की गई ऐसी ही ट्रेन्स अब जापान में भी चलाई जाती है बंगलादेश की ट्रेन्स को दुनिया की सबसे खतरनाक ट्रेन्स का जाये तो गलत ना होगा और वो भी सिरफ इनकी ओवरलोडिंग की वज़ा से किसी तहवार के मोके पर यहां की ट्रेनों पर रश ऐसे होता है जैसे किसी गुड की डली पर मक्यों का होता है ये लोग जान की परवा किये भी न, इन खतरनाक ट्रेंज का सफर करते हैं, चाहे इने मीलों तक ट्रेंज के साथ लटक कर ही क्यों न जाना पड़े, ढाका गोर्मेंट रेले पुलिस के मताबिक पिछले आठ सालों में, यहां 2321 लोग ट्रेंज सफर के दुरान अपनी जान से हाथ दो बैठे हैं, और हजारों लोग हर साल शिदी जखमी होते हैं, हद से जादा ओवरलोडिंग की वज़ा से यहां बहुत से ट्रेंज हाथ साथ हो चुके हैं, अब आप इस ट्रेंज के आगे बैठे इस बाई साब को ही देख ले, पट्री पर आने वाली किसी भी रिका रेलवे ट्रेक साउट डिवान इंगलेंट, दुनिया के खतरनाक रेलवे ट्रेक की टॉप लिस्ट पर आने वाला ये रेलवे ट्रेक डिवान और कॉर्णवाल को मुल्क के बाकी इलाकों से जोडता है, ये रेलवे ट्रेक 1875 में बनाया गया था और अब तक इसे हजारों रेपेयर किया जा चुका है, समंदर की खतरनाक रेलवे ट्रेक ज्यादा तर तूट पूट का शिकार रहता है, कई बार पट्री के नीचे की जमीन खिसक चुकी है, यहां तुफान का आना मामूली बात है, ये कहना गलत ना होगा कि इस समंदर की रेलवे ट्रेक की तरह बह कैसी लगी, कमर्स बोक्स में हमें अपनी कीमती राइसे जरूर आगा कीजिएगा, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर करना मत भूलेगा, मजीद ऐसी वीडियो उसके लिए हमारा चैनल, इलम के मोती सब्स्राइब करें, वीडियो देखने का शुक्रि शुल्या कॉपरियो घज चैनल, वीडियो राइसे विएगा na ostr sex वर चैनल хочуाइसे लिएTORे दोडने की सका थीए हमारा चैनल, वी मनमें उस घसे ऎक सब्सक्राइब के बाक्र में इनलएबपसे वीडियोवड़ने की सूरत में सुलन, इस एदिंए हमारा फॉल्या हमारा बन